हेलो दोस्तों, आज hanging man के बारे में पढ़ेंगे और आज की इस कैंडलस्टिक के कोर्स में जो फ्री कैंडलस्टिक का कोर्स हमने चला रखा है, यहाँ पर हम बात करेंगे hanging man के बारे में। तो hanging man दरअसल होता क्या है, ये कहाँ पर बनता है? देखिए, सभी कैंडलस्टिक की एक अपनी अपनी जगह होती है जहाँ पर hanging man बनाया जाता है और जहाँ पर ये बनता है। इसके बनने का एक ख़ास कारण जिसे आप कह सकते हैं वो है कि candlestick pattern के अंदर hanging man कहाँ पर बनता है, ये डिफाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। या तो वो किसी सपोर्ट के पास बनेगा या कहीं रेजिस्टेंस के पास बनेगा जाकर। ठीक है दोस्तों, या कहीं पर सपोर्ट के पास बनेगा और या कहीं के रेजिस्टेंस के पास जाकर वो बन सकता है। तो यहीं पर ही बात आ जाती है, अब जो आप hanging man देख रहे हैं यहाँ की, जैसे ही hanging man बनता है उसकी एक छोटी सी टिप होती है ऊपर की तरफ, इसे बोलते हैं दोस्तों एक टिप, टेल, टेल भी कहते हैं, टिप भी कहते हैं, तो कुछ भी इसे कहा जा सकता है। तो हम इसे टिप मानकर चलते हैं और टेल हम इसको रख लेते हैं। और इस टेल के इस टेल के लो के आसपास जब आप बात करेंगे और इस टेल के हाई के आसपास, यहाँ पर जब भी लो या हाई की बात आती है, लो के क्रॉसिंग के बाद एक अगली कैंडल जो बनती है वहाँ पर हम इसकी बाइंग बनाएंगे और इसकी टिप के ऊपर हम एसएल रखेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर पुट साइड जाएंगे तब पुट साइड जाना होगा हमें, तब की बात है। और जब हम यहाँ से दूसरे सिनेरियो में बात करेंगे, मतलब कि ये सेलिंग साइड हो गया, और जब हम बाइंग साइड की बात करते हैं तो बाइंग साइड में आपकी टिप के ऊपर होगा एसएल और हाई की क्रॉसिंग के ऊपर होगा बाय। जैसे मान लीजिए एक कैंडल बनी, दो बनी, तीसरी कैंडल ने इसका हाई क्रॉस कर दिया, तीसरी कैंडल ने हाई क्रॉस किया और वहीं पर आपने इस कैंडलस्टिक के, इस मतलब hanging man के टिप के पास एसएल रख दिया, एसएल रख दिया ये, और ये आपका एसएल हो गया। यहीं पर ये आपका एसएल हो गया। और आप वेट किसकी कर रहे हैं, अप ट्रेंड जाने की, और यहाँ पर आप वेट किसकी कर रहे थे, सेलिंग साइड जाने की। तो I hope आप समझ गए होंगे कि candlestick pattern किस प्रकार से काम करता है। तो चलिए अब इसका एक सही सीधा चलते हैं H D F C bank के ऊपर। H D F C bank के अंदर आप देख सकते हैं, आपको जैसे मैंने समझाया है उस हिसाब से आपने hanging man बहुत जगह पर देख बनता हुआ दिखाई दे रहा होगा। एक, दो। जैसे ये रेड का बना वैसे ही यहाँ पर इसका हाई और लो बना, वह जैसे ही यहाँ पर बना वैसे इसका हाई और लो बना। यहाँ पर जैसे यहाँ पर hanging man बना वहीं पर ही इसका हाई और लो बना। आप देख सकते हैं ये या तो किसी रेजिस्टेंस के पास बनता है जहाँ से रेजिस्टेंस आया है, और या फिर किसी लो के आसपास बनता है जैसे जहाँ से इसे अप ट्रेंड में जाना होगा। तो इस प्रकार से दोस्तों कुछ एक hanging man बनते हैं। और यहीं से हम चलते हैं, थोड़ा पीछे चलते हैं। पीछे अगर आप देखें तो यहाँ पर ये hanging man बना, इसने इसका हाई और इसका लो रहा। जैसे ही लो क्रॉस किया हल्का सा प्रॉफिट एक बार फिर से, और रेजिस्टेंस के बाद इसने रीटेस्ट किया, रेजिस्टेंस के बाद इसने यहाँ से रीटेस्ट किया। एक hanging man बनाते हुए ये डाउन ट्रेंड की तरफ आता जा रहा है। दोस्तों आप समझ पा रहे होंगे ये एक शेयर है H D F C bank. और चलिए थोड़ा सा हम अगर रुख करते हैं निफ्टी का, तो निफ्टी के अंदर अगर आप देखें, निफ्टी के अंदर अगर आप देख पा रहे होंगे तो निफ्टी के चार्ट के अंदर भी hanging man बनता है। वो कहाँ पर, ये देखिए हाई के आसपास, हाई के आसपास, हाई के आसपास और हाई के आसपास। यहाँ पर कहीं पर हमें दो तीन चार जगहों पर हमें hanging man दिखाई दिया और वहीं से मार्केट ने जो एक लो लगाया है, लो लगाया है, यहाँ से भी लो लगाया है और यहाँ से भी लो लगाया है, यहाँ से भी लो लगाया है और इसके बाद ये यहाँ से भी लो लगाया है। जैसे जैसे इसने लो लगाया है वैसे वैसे ही वो नीचे से अप ट्रेंड में जाने का कारण भी बना है, बुलिश इनगल्फिंग बना है और जैसे यहाँ पर भी बुलिश इनगल्फिंग बना है। तो एक अप जाने का कारण भी होता है इनके पास और एक डाउन आने का कारण भी होता है। I hope आप इस वीडियो के अंदर समझ पाए होंगे। ये छोटा ही टॉपिक रहेगा, ज़्यादातर बड़ा टॉपिक नहीं है ये, और आपको सिर्फ बेसिक नॉलेज रखनी है इसके बारे में। और I hope आपको इस कोर्स के अंदर मज़ा आ रहा होगा। फ्री कोर्स कोर्स है, आप इसे पूरा सीखिए। मिलते हैं आपको अगली कैंडलस्टिक के ऊपर, जहां पर हम बात करेंगे अगली कैंडलस्टिक के बारे में। अगर आपने ये वीडियो दोस्तों देखी नहीं है, आप इसे वीडियो को देख सकते हैं, यहाँ पर आपको अच्छी खासी जानकारी मिल सकती है। तो चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।